Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू गोभी मटर की सब्ज़ी, जो कि सर्दियों में बहुत ज़्यादा सभी के घरों में बनती है। तो चलिए मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। इसके लिए मैं सबसे पहले एक मसाला रेडी करूँगी। थोड़ा सा मैं धनिया, खड़ा धनिया, थोड़ा सा दालचीनी, एक तेज़पत्ते का टुकड़ा छोटा सा, तीन सूखी लाल मिर्च और थोड़ी सी जीरा और एक से दो इलायची छोटी वाली और तीन से चार काली मिर्च। आप इसको डाल के अच्छे से खुशबू आने तक पकाइए, है ना। देखिए अब मैं दूसरी सब्ज़ी बनाना शुरू कर रही हूँ। अब मसाले को मैं ग्राइंड कर लूँगी मिक्सर में। अब मैं तेल लूँगी, उसमें गोभी को मैं फ्राई करूँगी। गाइज आप इस तरीके से एक बार मसाला रेडी करके बनाइए ना, उसका सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए यहाँ गोभी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है गोभी का। इसी तरीके से आप लोग भी फ्राई कर लीजिएगा। चलिए अब मेन प्रोसेस बताती हूँ सब्ज़ी बनाने का। मैं उसी कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल डालूँगी। तेल गर्म होने के बाद मैंने डाला जीरा। जीरा जब अच्छे से तड़क जाएगा तब मैं डालूँगी दो से तीन सूखी लाल मिर्च। आप अपने तीखा के अनुसार ले सकते हैं। और एक तेज़पत्ते और इसको अच्छे से हम चटकने देंगे, अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए। फिर हम डालेंगे उसमें प्याज। मैंने दो बड़े साइज़ का प्याज लिया है, ज़्यादा बड़े भी नहीं ज़्यादा छोटे भी नहीं, मतलब मीडियम साइज़ के दो साइज़ दो प्याज लिए थे। उसको बारीक मैंने चॉप कर लिया था। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम पकाएंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च और लहसुन का कुटा हुआ पेस्ट। आप चाहे तो इसको पेस्ट बना सकते हैं और अपने तीखा के अनुसार हरी मिर्च ले लीजिएगा और आठ से दस लहसुन की कलियाँ। तो इसको मैंने कूट लिया है। कूटा हुआ का ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है पेस्ट के अपेक्षा। अब हम डालेंगे इसमें दो छोटे साइज़ के टमाटर और साथ ही हम डाल देंगे नमक, ताकि ये जल्दी से टमाटर सॉफ्ट हो जाए।
देखिए अब हम इसको ढक के कुछ मतलब एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाएँगे लो फ्लेम पे, ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। देखिए लगभग हो ही गया है। अब हम डालेंगे इसमें मसाले। देखिए मैं इसमें डालूँगी हल्दी पाउडर, हल, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे ना कलर बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में, तो आप लोग ज़रूर डालिएगा। और इसके बाद मैं डालूँगी जो मैंने मसाले को भुना था उसको मैंने ग्राइंड कर लिया है। आप चाहें ना तो मसाले को क्रश भी कर सकते हैं खल में, ज़्यादा मोटा भी नहीं पीसना है और ज़्यादा पतला भी नहीं, लेकिन इस तरीके से भून के जो मसाले का सब्ज़ी बनता है ना गोभी आलू मटर का, बहुत ज़्यादा यम्मी बनता है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे मसाले को पकने के लिए और इसको अच्छे से हम मिक्स करके और इसको ढक के पका दूँगी। गाइस ये ना थोड़ा अंधेरा आ गया क्योंकि मैं रात में सब्ज़ी बना रही थी, उसी उसी समय वीडियो शूट कर रही थी तो लाइट का प्रॉब्लम था, तो इसको आप लोग इग्नोर करिएगा कि मतलब अच्छा नहीं दिख रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा यम्मी बना था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं शेयर करूँ। देखिए एक से डेढ़ दो मिनट मसाले पकने के बाद मैं डाल दूँगी ये इसमें मटर, क्योंकि मटर भी अभी कच्चा है तो इसको भी पकने में टाइम लगेगा और साथ में मसाले भी भुनाते रहेगा। देखिए मैंने पाँच आलू लिए हैं, इसको इस तरीके से मैं फोड़ दूँगी। इसको अच्छे से फोड़ के रख लूँगी, तब मैं सब्जी में मिक्स करूँगी जब मसाले अच्छे से भुन जाएँगे तब। अब देखिए हम मसाले चेक करते हैं, मसाले भुने हैं कि नहीं। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, आप लोग को नहीं दिख रहा होगा, मैं बना रही थी तो मुझे दिख रहा है क्योंकि अंधेरा है, लाइट की प्रॉब्लम थी थोड़ी। तो अब मसाले अच्छे से भून गए हैं और मटर भी सॉफ्ट हो गए हैं, तो तब हम डाल देंगे इसमें गोभी और आलू को और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। साथ में ही हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करके हम दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढक के पकाएँगे और बीच-बीच में इसे चलाते रहिएगा ताकि चारों तरफ से अच्छे से सब्जी भून जाए, मसाले की खुशबू अच्छे से अंदर चला जाए सब्जी में। और फिर हम देखिए भून गया है मसाले और सब्जी दोनों। अब हम इसमें डालेंगे पानी। आप अपने ग्रेवी के अनुसार पानी रख सकते हैं, कम ज़्यादा।
और इसको ढक के हम पकाएँगे। ये बॉयल आने तक, क्योंकि लगभग गोभी भी पक ही गया है, आलू बॉयल ही है, मटर भी पक गया है। तो देखिए ये सब्ज़ी कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। इस तरीके।